जी हाँ, हरियाणा में pgt, tgt व prt की नई भर्ती का उठा मामला, हरियाणा सरकार को घेरने की कोशिश। जी हाँ, आपको बता दें कि ऐलनाबाद से विधायक अभय सिंह चौटाला ने जमकर हरियाणा सरकार को लताड़ लगाई है। उन्होंने कहा कि गठबंधन सरकार ने प्रदेश को बेरोजगारी में, नौकरियां बेचने में, पेपर लीक करने में, पेपर रद्द होने में, बेलगाम अफसरशाही में, मुनाफाखोरी में और कालाबाजारी में नंबर वन बना दिया है। वहीं दूसरी तरफ शिक्षा का बेड़ा गर्क करने में भी कोई कसर नहीं छोड़ी जा रही है। प्रदेश के चौदह हज़ार चार सौ सैंतीस सरकारी स्कूलों में एक लाख सैंतीस हज़ार आठ सौ पचानवे पद स्वीकृत है। इनमें से छियानवे हज़ार पाँच सौ पैंतीस कर्मचारी अभी कार्य कर रहे हैं, जबकि चौदह हज़ार पीजीटी के, बीस हज़ार टीजीटी के और पाँच हज़ार जेबीटी टीचर के जो पद है जो खाली है। छियालीस हज़ार से ज़्यादा पदों के खाली होने के कारण स्कूलों का बुरा हाल है। आपको बता दें कि छियालीस हज़ार टोटल जो ग्रुप डी के भी कर्मचारी हैं, अन्य पदों पर भी कर्मचारी है, वो पद खाली है, इसलिए उन्होंने छियालीस हज़ार का नाम लिया है। शिक्षा विभाग में छियालीस हज़ार टोटल पद हरियाणा में इस वक्त खाली है, जिसमें चौदह हज़ार पीजीटी, बीस हज़ार टीजीटी और पाँच हज़ार जेबीटी शामिल है। गठबंधन सरकार की कुनीतियों ने शिक्षा का बेड़ा गर्क करने में कोई कसर नहीं छोड़ी है। बहुत से स्कूलों की हालत जर्जर है। सरकार शिक्षा व्यवस्था को बेहतर करने की दिशा में ध्यान देकर रिक्त पदों की तुरंत पद भरे। आपको बता दें कि विपक्षी पार्टी के नेता हैं अभय सिंह चौटाला और बार बार जो भर्तियों पर अपनी स्टेटमेंट देते हैं और अब की बार pgt, tgt व जेबीटी भर्ती से संबंधित उन्होंने सरकार को लताड़ा है। तो क्या अब हरियाणा में नई भर्ती आएगी? क्या विपक्षी पार्टियां जिस प्रकार से, विपक्षी नेता जिस प्रकार से सरकार को घेर रहे हैं, क्या सरकार सबक लेगी? देखते हैं आने वाले दिनों में। लेकिन आपको बता दें कि हरियाणा सरकार के मंत्री, शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर ने भी कहा है कि जैसे ही एचटेट का रिजल्ट आएगा उसके बाद विभिन्न पदों पर हरियाणा में शिक्षकों की भर्ती होगी। तो आप इस मुद्दे पर क्या कहना चाहते हैं, कमेंट करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।